हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल Amroha classes में। जैसे कि आपको पता है, हमारे चैप्टर चला था घड़ी, ठीक है। घड़ी में मैंने कहा था कि दो क्लास में आपको पूरी घड़ी कंप्लीट करा दूंगा। एक वीडियो में पहले अपलोड कर चुका हूँ, ये दूसरी वीडियो है। अगर पहली वीडियो नहीं देखी जाकर तो पहली वीडियो देख लें, जब भी आपको कुछ समझ आएगा, ठीक है। दोनों वीडियो देखने के बाद आप कोई सी भी किताब उठा लेना और कोई सा भी प्रीवियस क्वेश्चन लगा लेना, कोई सा नहीं बचेगा, ठीक है। बहुत ही ईजी तरीके से कराने वाला हूँ मैं, बहुत ही आसान तरीके से क्वेश्चन कराऊंगा बिल्कुल। अगर आपसे कुछ नहीं आता ना, आज से पहले अगर घड़ी नहीं पड़ी है तो दो वीडियो देख लेना, कहीं जाने की ज़रूरत नहीं, हर टाइप का क्वेश्चन मिलेगा। अगर कोई सा टाइप आपको नहीं मिलता तो मुझे कमेंट कर देना, मैं उस टाइप पे वीडियो बना दूंगा, पर मुझे नहीं लगता कोई सा टाइप मैंने छोड़ा है, ठीक है। तो चलो शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन है ये, जो इस टाइप के क्वेश्चन में काफ़ी स्टूडेंट कन्फ्यूज रहते हैं। ये दरगाह साढ़े पाँच और छः बजे के बीच घड़ी की घंटे तथा मिनट की सुइयाँ कब समकोण बनाएंगी। तो ऐसा क्वेश्चन बहुत ईजी होता है, ठीक है, समकोण बनाने वाले क्वेश्चन। तो ऐसे क्वेश्चन में क्या करना है तुम्हें, क्या करना है, ऑप्शन पे ध्यान करना है तुम्हें। किस पे ध्यान करना है, ऑप्शन पे। ऑप्शन के थ्रू मैं क्वेश्चन करा दूंगा। ये ऑप्शन पे क्या ध्यान करना है तुम्हें, ऑप्शन में ये देखना है, ठीक है। जैसे ऑप्शन नंबर सी है, ऑप्शन नंबर सी है, ऑप्शन नंबर सी में मुझे क्या चेक करना है, ये जो दिया होगा इसमें मुझे अंश लेना है, इसका, इसका क्या लेना, अंश, अंश कितना है पाँच, ठीक है। और इससे पहले जो लिख रहा होगा यो कितना लिखा, फोर्टी थ्री, इसमें से इकाई का अंक लेना है, कौन सा लेना है, इकाई का अंक। इकाई का अंक कितना, तीन, पाँच और तीन जोड़ा कितना आ गया, आठ। अगर ये मेरा यहाँ पर दस आ जाता, अगर ये जोड़कर दस आ जाता तो मेरा करेक्ट आंसर सी हो जाता, ठीक है। पर यहाँ पे कितना आ रहा, आठ, इसका मतलब मेरा आंसर सी नहीं होगा। अब मैं आऊँगा ऑप्शन नंबर डी पर। ऑप्शन नंबर डी में जब मैं चेक करूँगा, अंश कितना है, सात, अंश कितना है, सात, और इकाई का अंक कितना है फोर्टी थ्री में, इकाई का अंक थ्री। जब मैंने इनको जोड़ा तो कितना आ गया, दस, कितना आ गया, दस। और मैंने कहा था अगर दस आया था तो वो हमारा आंसर होगा, तो ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो कितना आसान तरीका आना, ठीक है। अगर आपको कन्फ्यूजन अभी मुझे लगता है, मुझे लग रहा है बहुत स्टूडेंट ऐसे होंगे जो अभी भी उनके दिमाग कंफ्यूज होंगे कि सर अगर चारों ऑप्शन में ऐसा हो जाए कि जोड़कर दस बने तो क्या होगा। तो मैं वो क्वेश्चन भी आगे कराऊंगा, हर टाइप का क्वेश्चन है मेरे पास, ठीक है। तो वीडियो को लास्ट तक देखना, आपका सारा कन्फ्यूजन दूर हो जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर दो पर आते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर दो पर आते हैं। क्वेश्चन नंबर दो क्या है, दूसरा क्वेश्चन ये है, पाँच तथा छः बजे के बीच घड़ी की सुइयां कब एक दूसरे से समकोण बनाएंगी, समकोण बनाएंगी, ठीक है। मैंने बताया था इसी तरीके से चेक करना है। क्या चेक करना है, यहाँ पर देखा कितना अंश, कितना देखा अंश दस है, और मैंने यहाँ पे देखा इकाई का अंक, इस दस में इकाई का अंक कितना? ज़ीरो। इस दस में इकाई का अंक कितना? ज़ीरो। जब मैं दस में ज़ीरो जोड़ूँगा कितना आएगा? दस आएगा। तो मैंने देखा ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो गया। फिर मैंने ऑप्शन नंबर बी भी चेक किया। ऑप्शन नंबर बी में क्या है? अंश कितना? सात। और इकाई का अंक कितना? फोर्टी थ्री में इकाई का अंक तीन, सात और तीन दस। मैंने देखा ऑप्शन नंबर बी में भी दस आ रहा है, इसका मतलब ऑप्शन नंबर बी भी आंसर है। तो मैंने ऑप्शन नंबर सी चेक करा तो ऑप्शन नंबर सी में दे रखा था ए और बी दोनों होंगे, तो मैंने ऑप्शन नंबर सी करेक्ट कर दिया। ऑप्शन नंबर सी क्या हो गया मेरा आंसर। कितना इजी है ना, ठीक है। अगर वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक जरूर करना और दोस्तों के साथ शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अगले क्वेश्चन पर आते हैं, ठीक है। हर टाइप का क्वेश्चन मिलेगा आपको, हर टाइप का, ठीक है। दो वीडियो देख लो ओनली, कोई सा घड़ी का क्वेश्चन बचेगा नहीं। अगले क्वेश्चन पर आते हैं, क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर तीसरा, जो आपको ज़्यादातर कंफ्यूज करता है वो आपका कंफ्यूजन अब दूर हो जाएगा, ठीक है। इसमें चार और पाँच बजे के बीच घड़ी की घंटे तथा मिनट की सुइयाँ कब समकोण बनाएंगी। समकोण बोल सकता है नाइन्टी डिग्री का कोण बनाएंगी, ठीक है, बात एक ही है। तो जब तुम ऑप्शन नंबर ए को चेक कर रहे होगे तुम देखोगे अंश कितना? चार, ठीक है। वैसे नाइन्टी परसेंट ऐसा केस नहीं बनता है, पर कभी बन जाता है तो उसके लिए मैं बता रहा हूँ। अंश कितना? चार, और तुमने सोलह में इकाई अंक देखा छः, तुमने जोड़ा कितना है? दस। तुम्हारे दिमाग में एकदम आया ये हमारा आंसर होगा, ठीक है। फिर तुमने ऑप्शन नंबर बी चेक किया, फिर तुमने देखा अंश पाँच, इकाई का अंक पाँच, तुमने देखा यहाँ भी दस, तुम्हारा ने देखा ऑप्शन नंबर बी भी हमारा आंसर होगा। फिर तुम आए ऑप्शन नंबर सी पर, तो तुमने देखा ऑप्शन नंबर सी में अंश दो, इकाई का अंक थर्टी एट में एट, तो तुमने यहाँ पर देखा जोड़ कर कितना आ रहा है? दस, ठीक है। तो तुमने देखा तीनों में दस बन रहा है, तो यहाँ तो बहुत बड़ा कन्फ्यूजन हो गया, आप कैसे करेंगे? तो ज़्यादा बड़ी बात नहीं है, उसका भी मैं आपको सॉल्यूशन बताता हूँ बहुत ईजी तरीके से, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी और सी लगाना नहीं है क्योंकि यहाँ पर तीनों में दस बन रहा है। अगर बी और सी में दस बनता तो हम ऑप्शन नंबर डी को लगा सकते थे। तो यहाँ पर अब मैं तुम्हारा कन्फ्यूजन दूर करता हूँ, ठीक है। जब भी ऐसा बने कंफ्यूज हो जाओ, तीन में चार में दस बन जाए तो क्या करना है? तो एक फॉर्मूला मैं आपको बताता हूँ कि जो याद रखना है तुमको, क्या याद रखना समकोण के लिए होता है T plus minus three into साठ बटे ग्यारह, ठीक है। बहुत इजी फॉर्मूला है, दिमाग में आराम से रख सकते हो इतनी बात तो। अब टी के लेना तुम्हारे दिमाग में आ रही है, अब टी कहाँ से आएगा? टी आएगा मेरा ये पहला वाला टाइम जो दे रखा होगा चार, ये पहला वाला टाइम जो भी दिया होगा बोलेंगे हम टी की जगह, ठीक है, मतलब टाइम, ठीक है।
एक बार प्लस चिन्ह लेंगे, एक बार माइनस चिन्ह लेंगे, ठीक है। प्लस चिन्ह लेते हैं हम, चार लेंगे यहाँ पर, ठीक है, चार लिखेंगे, प्लस चिन्ह ले रहे हैं तो प्लस लिखेंगे तीन मल्टीप्लाई साठ बटे ग्यारह से। जब तुम इसे जोड़ोगे चार और तीन सात, मैं डायरेक्टली गुणा कर दूंगा, ठीक है, चार तीन सात, सात की गुणा जब मैं साठ से करूंगा, सात छंग बयालीस, कितना हो जाएगा चार सौ बीस, इसके बटे में कितना ग्यारह है। मैं इसलिए डायरेक्ट गुणा कर दी क्योंकि स्पेस नहीं है, ठीक है। तो जब हम चार सौ बीस को इसे डिवाइड करेंगे ग्यारह से तो कितना हो जाएगा, ग्यारह तिया तैंतीस, ठीक है, ग्यारह तिया तैंतीस, कितने बचेंगे, नौ बचेगा यहाँ से, इसके पीछे जीरो, नाइन्टी हो जाएगा। जब ग्यारह से डिवाइड करेंगे ग्यारह अट्ठे अठासी, ठीक है, अड़तीस सही दो बटे ग्यारह हमारा आंसर आ जाएगा। तुमने देखा अड़तीस सही दो बटे ग्यारह इसमें है, तो इसका मतलब ये आंसर हो गया। मैं कहूँगा हाँ ये आंसर करेक्ट है। अब तुम्हारे दिमाग एक बात और, एक बार माइनस से चेक करो करना है, ठीक है, टी माइनस थ्री इंटू साठ बटे ग्यारह, ठीक है। अभी तो हमने प्लस चिन्ह से चेक करा है, तो प्लस चिन्ह से हमारा सी आंसर आ गया। कभी सी लगा के एकदम आ जाओ कि सोचो कि मेरा क्वेश्चन सही हो गया। तो टी कितना चार है, माइनस थ्री इंटू साठ बटे ग्यारह, ठीक है। चार में से तीन जाएंगे, एक बचेगा, एक की गुणा साठ से करेंगे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, साठ ही आ जाएगा। साठ बटे ग्यारह, जब ग्यारह से साठ को डिवाइड करेंगे, ग्यारह पंजे पचपन, बचा पाँच, पाँच सही पाँच बटे ग्यारह। अब तुम्हारे दिमाग में आ गया ये भी आंसर हो गया, तो मैं कहता हूँ हाँ बी और सी दोनों हमारे आंसर हो गए। तो ऑप्शन नंबर बी और सी दोनों, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी और सी दोनों। तो जहाँ अगर ऐसी प्रॉब्लम में फंस जाओ तो ये ट्रिक आप अपना सकते हो। वैसे नाइन्टी परसेंट ये उस चीज़ से ही काम हो जाता है, दस बना कर ही, ठीक है। तो आपका ये कन्फ्यूजन भी दूर हो गया होगा। अब अगला टाइप देखते हैं। अगला टाइप क्या है, अगला टाइप है चार और पाँच बजे के बीच घड़ी की घंटे तथा मिनट की सुइयां कब एक दूसरे के विपरीत होंगी या एक दूसरे से एक सौ अस्सी डिग्री कोण बनाएंगी, ठीक है। या तो क्वेश्चन में बोल देता है एक दूसरे से विपरीत होंगी, या बोल देता है कब एक दूसरे से एक सौ अस्सी डिग्री कोण बनाएंगी। तो बहुत आसान तरीका है इसका भी। क्या करना है तुमको, ऑप्शन नंबर सी पहले चेक करेंगे। ऑप्शन नंबर सी में तुम देखोगे, ऑप्शन नंबर सी में यहाँ से चेक करेंगे जब, तो तुमने देखा अंश कितना चार और पचास में इकाई अंक कितना जीरो, चार में जब जीरो जोड़ेंगे चार आएगा, देखते ही काट दोगे ये हमारा आंसर नहीं होगा, ठीक है। जब ऑप्शन नंबर डी पर आओगे तुम चेक करोगे अंश कितना छः, इकाई का अंक कितना चौवन में इकाई का अंक चार, कितना होगी जोड़ के दस। डायरेक्ट आंसर लगा देना ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। और इसमें भी तुम्हारे दिमाग में आ रहा होगा अगर चारों ऑप्शन में बने तो क्या करेंगे, उसका तरीका मैं लास्ट में बताऊंगा, ठीक है। तो वीडियो को लास्ट तक देखना। डी हमारा आंसर करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पर आते हैं।
अगला क्वेश्चन ये है, वह कौन सा समय है जब दो और तीन के बीच घड़ी की सुइयां एक दूसरे से 180 डिग्री का कोण बनाती हैं? तो देखते ही आंसर लगा दिया होगा तुमने, मुझे लगता है ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, बताने की जरूरत ही नहीं है, ऑप्शन नंबर ए तुमने लगा दिया होगा आंसर, क्योंकि तीन और सात दस, तीन और सात दस, ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। यहाँ पे देख रहे होगे आठ तीन ग्यारह हो रहा है, ये तो हमारा होगा ही नहीं, ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट आंसर। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन में आपका कंफ्यूजन दूर। इसमें क्या है, तीन और चार के बीच घड़ी की घंटे तथा मिनट की सुइयां कब एक दूसरे के विपरीत होंगी या कब एक दूसरे से 180 डिग्री का कोण बनाएंगी। तो बहुत इजी तरीके से मैं बताने वाला हूँ इस क्वेश्चन को, क्या करना है तुम्हें। अब तुमने पहले देखना है ऑप्शन नंबर ए में जब चेक करोगे, एक जोड़ोगे अंश एक है और उनचास में इकाई का कितना नौ, नौ और एक कितने हो गए दस। तुमने देखा कि ए हमारा आंसर होगा, दिमाग में रख लिया हाँ होगा। ऑप्शन नंबर बी पर जब गए तुम, तुमने सोचा चार और चार कितने हो गए, अंश कितना चार और चौवन में इकाई का अंक कितना चार, चार और चार को जोड़ा तो कितना हो गया आठ। देखते ही काट दिया, आंसर नहीं होगा। ऑप्शन नंबर डी देखते ही काट दिया, आंसर नहीं होगा, क्योंकि अंश तीन इकाई का अंक सोलह में छः, छः तीन नौ काट दिया। अब तुम्हारा कंफ्यूजन आ गया कि ऑप्शन नंबर ए और ऑप्शन नंबर सी में सर कौन सा लगाना है, कौन सा चूज करें कि हमारा आंसर ये होगा। तो मैं उसके लिए उसके लिए भी तरीका बता देता हूँ, ठीक है। उसके लिए बहुत आसान तरीका है, जैसे मैंने उसके लिए बताया समकोण के लिए, ऐसे इसके लिए है। इसके लिए क्या है, T plus minus six into साठ बटे ग्यारह, ठीक है, T plus minus six into साठ बटे ग्यारह, ठीक है। उसमें क्या था, समकोण में था T plus minus three into साठ बटे ग्यारह, बस इतना तो याद रखना है। अब टी की जगह तुम्हें पता ही ये वैल्यू लेनी है, ठीक है। अब मैं यहाँ पर टी की जगह कितनी रख दूंगा, तीन प्लस छः मल्टीप्लाई साठ बटे ग्यारह, ठीक है। पहले मैंने प्लस चिन्ह लिया है, ठीक है। छः तीन कितना हो गया नौ, डायरेक्ट ही गुणा कर रहा हूँ मैं, छः तीन किलो नौ, नौ की गुणा साठ से करी, नौ छंग चौवन, कितना हो गया पाँच सौ चालीस गुणा बटे में ग्यारह, ठीक है। डायरेक्टली गुणा कर दी, छः तीन नौ, नौ की गुणा साठ में करी, नौ छंग चौवन, पाँच सौ चालीस बटे ग्यारह। जब इसे डिवाइड करा तो कितना आएगा, ग्यारह चौक चौवालीस, बचे कितने दस, दस के पीछे जीरो, कितना हो गया सौ, ग्यारह नम निन्यानवे, उनचास सही एक बटे ग्यारह। देखते तुम आंसर लगा दो, ऑप्शन नंबर ए हमारा आंसर हो गया, ठीक है, option number A correct answer. अब तुम्हारे दिमाग में आ रहा होगा इसमें कि इसमें माइनस चिन्ह कैसे लेंगे। अगर हम माइनस चिन्ह यहाँ यूज नहीं करना, क्यों नहीं करना वो भी आपको बता देता हूँ, क्योंकि सारा डाउट क्लियर होना बहुत ज़रूरी होता है। ऊपर से पढ़ने से कुछ नहीं होता जब तक उसकी डीप में नहीं जाए, ठीक है। अगर मैं यहाँ पर माइनस चिन्ह लेता हूँ, टी माइनस सिक्स मल्टीप्लाई साठ बटे ग्यारह, ठीक है, तो टी की वैल्यू कितनी लूँगा मैं, तीन लूँगा। तीन माइनस छः करूँगा मल्टीप्लाई साठ बटे ग्यारह। अब मैं बता देता हूँ माइनस चिन्ह कहाँ नहीं लेना, ठीक है। अब मैं यहाँ से जब घटाऊंगा तो माइनस की वैल्यू बचेगी मेरे पास, माइनस के तीन बचेंगे, और जब भी माइनस की वैल्यू बचे तो माइनस चिन्ह नहीं लेना, ठीक है। माइनस के तीन बचेगा क्योंकि माइनस वैल्यू अलाउ नहीं है, ठीक है, तो माइनस वाला चिन्ह नहीं लेंगे अगर माइनस की वैल्यू बच रही है, क्योंकि माइनस तीन यहाँ से बच रहा तो ये माइनस वाला चिन्ह नहीं लेंगे, इसलिए ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। मुझे लगता है सभी स्टूडेंट को समझ आ गया होगा, ठीक है। अगर पिछली वीडियो नहीं देखी है तो पिछली वीडियो जरूर देख लें, क्योंकि उसमें बहुत अच्छे क्वेश्चन कराए थे मैंने। क्वेश्चन नंबर अगला है, इस टाइप के क्वेश्चन आते हैं और ज़्यादातर स्टूडेंट कंफ्यूज होते हैं जब तीस डिग्री का कोण होता है। वह समय बताइए जब चार और पाँच बजे के बीच सुइयों के मध्य तीस डिग्री का कोण हो, ठीक है। तो आप देखते ही आंसर लगा दिया होगा प्यारे स्टूडेंटों ने, क्योंकि पता है सबको, मैंने बता दिया तरीका। अंश कितना, चार, सोलह में इकाई का अंक कितना, छः, छः और चार दस, दस इसका मतलब बी हमारा आंसर। कितना इजी है ना। अगर आप चाहते हो कि हर क्वेश्चन का मैं और तरीका, शॉर्ट तरीका और बताऊं या आपको बिल्कुल बेसिक तरीका बताऊं तो मुझे कमेंट करना, ठीक है। जैसे इस क्वेश्चन का आप चाहते हो कि और बेसिक तरीका बताओ तो मैं उसका बेसिक तरीका बता दूँ, क्योंकि यहाँ पे अब स्पेस नहीं बचा इसलिए मैं यहाँ पे बता नहीं पाऊँगा, ठीक है। वैसे तो नाइन्टी परसेंट क्वेश्चन इससे सोल्व भी हो जाते हैं दस बनाकर, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन जो काफ़ी स्टूडेंट को परेशान करता है और काफ़ी स्टूडेंट ने ये क्वेश्चन पूछा था, सर इस क्वेश्चन को बताओ, इस क्वेश्चन को बताओ, ठीक है। इसके कई टाइप हैं पर मुझे बुक में एक ही क्वेश्चन मिला ये, तो मैं इस क्वेश्चन को ही उठा लाया। इस क्वेश्चन का इतना आसान तरीका बताऊंगा शायद ही आपने कहीं देखा होगा, ठीक है। तो ऐसा क्वेश्चन देखते ही तुम्हें क्या करना है, ठीक है। दो लाइन खींच देनी है, दो लाइन खींच देनी है, कितनी, दो लाइन खींच देनी है, ठीक है। एक लाइन यहाँ खींच देनी है, एक लाइन यहाँ खींच देनी है, ठीक है। आपको क्या लिखना है, अब क्वेश्चन पढ़ना तुम्हें। घनश्याम की घड़ी तेज चलती है, आज दोपहर को उसकी घड़ी बारह से पाँच मिनट पीछे थी। इसका मतलब जब बारह बजने चाहिए थे उस टाइम पाँच मिनट पीछे थी, ठीक है। कहने का मतलब है बारह बजे से पाँच मिनट पीछे थी, तो कितने बजे से, बारह बजे, ठीक है। मैं पूरे डिटेल में लिख रहा हूँ आपको समझाना, मेरा उद्देश्य है आपको समझाना, ठीक है। बारह बजे कितने मिनट पीछे थी, जो जितने मिनट पीछे थी वहाँ पे लिखना है। पीछे का मतलब माइनस चिन्ह लेना है, कितने मिनट पीछे थी, पाँच मिनट, ठीक है, मिनट पूरा समझा रहा हूँ मैं तुम्हें, ठीक है। अब आगे लिखेंगे, ये दोपहर का समय, ठीक है, दोपहर।
इतना तो समझ गए हो, क्वेश्चन में लिख रहा है, ठीक है, दोपहर। और ये यहाँ पे देख रहा है, लेकिन शाम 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 को सात बजे उसने पाया कि उसकी घड़ी सात बजकर नौ मिनट दर्शा रही है। इसका मतलब सात बजकर नौ मिनट दर्शा रही है, इसका मतलब नौ मिनट आगे हो गई उसकी घड़ी। सात बजने चाहिए थे उस टाइम नौ मिनट आगे हो गई। कितने? शाम को सात बजे कितने मिनट आगे? नौ मिनट आगे। आगे का मतलब प्लस, ठीक है, इतना तो कर ही सकते हो। हर क्वेश्चन में वैसे डायरेक्ट ही बोल सकता है कि सात बजे नौ मिनट आगे थी, ऐसे बोलता है हर क्वेश्चन में, पर इसमें थोड़ा सा घुमा रखा है, ठीक है। उसकी घड़ी सात बजकर नौ मिनट दर्शा रही है, इसका मतलब सात बजने चाहिए थे जिस टाइम सात बजे उसने पाया कि उसकी घड़ी सात बजकर नौ मिनट दर्शा रही है, इसका मतलब जब सात बजने चाहिए थे तो घड़ी में सात नौ हो रही थी, इसका मतलब नौ मिनट आगे थी। क्वेश्चन खत्म हो गया तुम्हारा, क्वेश्चन क्या हो गया? खत्म। अब तुम्हें क्या डिफरेंस देखना होता है, दोपहर बारह बजे से शाम सात बजे तक कितने घंटे हुए ये देखने तुम्हें, ठीक है। सबसे पहले क्या करेंगे हम, एक माइनस है एक प्लस, ठीक है, इन दोनों को जोड़ देंगे, क्या है? मिनट, ठीक है। जब इन दोनों को जोड़ेंगे हम, पाँच को और नौ को कितना हो जाएगा? चौदह मिनट। कितना हो जाएंगे? चौदह मिनट। बराबर किसके लेना है चौदह मिनट को? इन घंटे के बराबर लेना है, ठीक है। ये बारह बजे से सात बजे तक कितने घंटे हुए, तो कितने घंटे हुए बारह बजे से सात बजे तक? कितने घंटे हुए? सात घंटे, ठीक है। घंटे के निशान के लिए मैं एच लगा देता हूँ। जब मुझे या तो देखो यहाँ से, यहाँ से बस इतनी सी बात याद रखनी है, या तो पाँच मिनट की वैल्यू निकाल लो या नौ मिनट की वैल्यू निकाल लो, या पाँच मिनट की वैल्यू निकाल लो या नौ मिनट की वैल्यू निकाल लो, जो तुम्हें इजी लगे उसकी वैल्यू निकाल लो, ठीक है। मैं पाँच मिनट की वैल्यू यहाँ से निकालूंगा, तुम चाहो तो नौ मिनट की वैल्यू भी निकाल सकते हो। मैं जब पाँच, पहले तो एक मिनट की वैल्यू निकाल लूँगा, एक मिनट बराबर सात बट्टे चौदह हो जाएगा, इसका मतलब एक बट्टे दो घंटे में लिख सकता हूँ, ठीक है। एक बट्टे दो घंटे डायरेक्टली लिख सकता हूँ, क्योंकि चौदह सात के बटे में जाएगा, सात से कट जाएगा, सात दूनी चौदह, ठीक है। अब मुझे पाँच मिनट की वैल्यू निकालनी है, तो पाँच मिनट बराबर हो जाएगा पाँच बट्टे दो घंटे, पाँच बट्टे दो घंटे, पाँच बट्टे दो घंटे का मतलब ढाई घंटे, ठीक है। आप समझ रहे होगे पाँच बट्टे दो घंटे का मतलब ढाई घंटे, या मैं इसे इस तरीके से लिख सकता हूँ, दो सही एक बट्टे दो, ठीक है, दो सही एक बट्टे दो घंटे। क्वेश्चन खत्म हो गया। पाँच मिनट की वैल्यू दो सही एक बटे दो घंटे, इसका मतलब ढाई घंटे। अब मैं तुमसे कहूँ बारह बजे पाँच मिनट पीछे थी, बारह बजे पाँच मिनट पीछे थी, तो मैं कहूँ कितने घंटे पीछे थी, तो तुम्हारे दिमाग में एकदम आ जाएगा कि सर पाँच मिनट की वैल्यू ढाई घंटे, ढाई घंटे पीछे थी, ठीक है, ढाई घंटे पीछे थी। अगर मैं इसे ढाई घंटे आगे कर दूँ तो सही समय बताएगी कि नहीं? तुम खुद बोलो, अगर मैं इसे ढाई घंटे आगे कर दूँ तो सही समय बताएगी कि नहीं? तो मैं यहाँ से बारह बजे में, बारह बजे में, बारह बजे में कितना जोड़ दूंगा?
ढाई घंटे मैं जोड़ दूंगा, ठीक है, क्योंकि इतनी पीछे थी पाँच मिनट, पाँच मिनट की वैल्यू मेरी है ढाई घंटे, ठीक है, ढाई घंटे जोड़ दूंगा जब मैं इसमें, तो बारह में जब मैं दो घंटे ये रहे दो और मिनट कितने तीस, तो कितना समय हो गया दो बजकर तीस मिनट, जो हमारा ऑप्शन नंबर सी में है, ठीक है। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, वीडियो को लाइक करना और दोस्तों के साथ शेयर करना और बताना किस टाइप के क्वेश्चन और मैं लेकर आऊँ, ठीक है।